दोस्तों आज हम बात करेंगे ऐसे मंत्र की जिसे अगर आपने अपना लिया तो आप अपने बिजनिस को बहुत आगे ले जा सकते हैं और वो है कश्टमर का फाइदा सोचना जी हाँ दोस्तों अधिकतर छोटे व्यापारी बिजनिस में अपना पूरा दिमाग इसी में लगा देते हैं कि उनका अपना फाइदा कैसे जादा से जादा बड़े लेकिन आप अगर बड़ा बिजनिस खड़ा करना चाते हैं तो आपको कश्टमर के point of view से सोचना होगा कि उन्हें इससे क्या फाइदा हो रहा है अगर आपके product या आपकी service से आपके customer को फाइदा हो रहा है अगर उसे ये नहीं लगता कि बिना वज़व बस उसकी जेब खाली हो रही है तो वो customer का फाइदा multiply होकर आपके पास जरूर आएगा business कोई सा भी हो सकता है लेकिन ये मंत्र हर business के लिए value है जैसे मान लीजिए आपके पास जूते चपल का business है और आपके पास कोई ग्राहक footwear लेने आता है आप उससे direct पूछते हैं भाइया कितना number और जूते चपल दिखाना शुरू कर देते हैं क्योंकि यहां आपको बस ग्राहक के लिए सबसे ज़्यादा यूज क्या है क्या वो मजदूरी या खेती का काम करता है तो उसे मजबूत जूते दिखाईए क्या यह जूते वो ऑफिस में पहन कर जाना चाहता है तो उन्हें official लुक वाले durable जूते दिखाईए क्या वो यह जूते किसी party में या जरिये से सोचिए कि जब आपका ग्राहक अपने परिवार के साथ आपके यहां खाना खाने आया है तो वो सिर्फ स्वादिश्ट खाना खाने नहीं बलकि अपने परिवार के साथ quality time spent करने आया है ऐसे में आप कोशिश कर सकते हैं कि उनके इस पूरे experience को यादगार बनाया हो सकता है कि आप उनकी फोटो अगेरा खीचने में भी मदब करें यह ध्यान रखिए कि संभवत या खाना उन्हें अपने घर से महगा ही पढ़ रहा है तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इस extra investment के बदले आप अपने ग्राहक को खाने के अलावा कुछ extra value प्रोवाइल करे आप अगर customer first की approach रखते हैं तो निश्चित ही आपका business बहुत आगे तक जाएगा क्योंकि ग्राहक से ही व्यापार है